Harishchandragad trek एक कहानी है मेरे 26वें जन्मदिन की, और कहानी बिना किरदारों के नहीं होती। तो इस कहानी में चार मुख्य किरदार है। रवि यानी कि मैं, यश ये बंदा वीडियोग्राफी का शौक़ रखता है, रोहित उर्फ गुड्डू ये मेरे बचपन का दोस्त है, मोहित और ये इस सफ़र में आपको हंसाने का काम करेगा। इस कहानी में आप हमारे साथ जंगलों से गुजरोगे, एक पहाड़ से दूसरे पहाड़ पे चढ़ोगे, 400 साल से भी पुराने मंदिर के दर्शन करोगे, भव्य शिवलिंग के दर्शन करोगे और महाराष्ट्र की सबसे मैजिकल प्लेस देखोगे। हमने किन किन चुनौतियों का सामना किया, क्या हमें सनराइज सनसेट देखने मिला, कौन कौन से नए दोस्त मिले और मेरा जन्मदिन कैसे मनाया, ये सब इस कहानी के अंत तक आप जान जाओगे। तो अंत तक बने रहिए क्योंकि इस कहानी में ढेर सारा मसाला, मस्ती और थ्रिल भरा हुआ है।
Hey guys, welcome back to my YouTube channel. Today 17th of June 2023 and आज फिर मैं आ चुका हूँ Harishchandragad, but this time it's from the Khireshwar route. This is a second route and थोड़ा मीडियम टाइप का रूट है, बट यहाँ के व्यूज़ बहुत ज़्यादा बेहतरीन है। मेरे पीछे दिख रहा है पूरा हरिश्चंद्रगढ़ रेंज है and I am currently in the Khireshwar village. यहाँ कैसे पहुँचना है वगैरह वो सब मैं आगे जाके बताता हूँ। लास्ट ईयर यानी कि 2022 में मेरे बर्थडे के दिन हरिश्चंद्रगढ़ आया था। लास्ट टाइम मैं व्यू नहीं देख पाया था, बट ये इस बार मैंने सोच लिया कि भाई मेरे को व्यू देखना है तो कैसे भी करके जाना है। आज मैं किसके साथ ट्रैक कर रहा हूँ आपसे मिलाता हूँ। यश, मोहित, इन दोनों को तो आपने देखा ही है, बहुत ट्रिप किया है मेरे साथ, और ये पहले करता था।
I am the new guy. I am the new guy.
He is not a new guy. मेरे ओल्ड वाले ट्रैकिंग व्लॉग्स देख लो, थेपला खाने के चक्कर में ही आया है।
You will come to know soon.
What?
Thepla खाने के चक्कर में आया हूँ मैं ना।
हरिश्चंद्रगढ़ का पूरा डिटेल मैंने अपने लास्ट वाले व्लॉग में दिया है, उसका डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, आई बटन में भी आपको क्लिक करके मिल जाएगा वीडियो, तो उसमें जाके आप पूरा देख सकते हो। मैंने पाचने रूट से किया था and this is Khireshwar route. Pachne वाले रूट से आप जाओगे वो एकदम ईजीएस्ट वे है हरिश्चंद्रगढ़ जाने का, आप फैमिली के साथ भी जा सकते हो, वो हार्डली आपको 2 से 2.5 घंटा लगेगा। बट खिरेश्वर वाला रूट थोड़ा लंबा है, it takes around 4 to 5 hours। तो मुझे ये एक्सप्लोर करना था and this is the first trek of this season 2023। I am very happy. और भाई क्या दिख गया मेरे को, क्या दिख गया। It's Nedhe of Harishchandragad. जो आप वो साइड से आओगे पाचने से तो आपको नहीं दिखेगा, यहाँ से दिख रहा है। आप कहीं भी रहो आपको कल्याण स्टेशन आना है, वहाँ से आपको एलए फाटा या फिर औरंगाबाद की कोई भी बस पकड़ लो, कंडक्टर को पूछो मुझे खूबी फाटा उतरना है। I repeat, खूबी फाटा, ठीक है, खूबी फाटा आपको उतरना है, वो मालशेज घाट के जस्ट बाद आता है। तो हम लोगों को कुछ 140 रुपीज़ टिकट लिया फ्रॉम कल्याण टू खूबी फाटा, और उसने वहाँ पर यहाँ पर हम लोग को बाहर छोड़ा। यहाँ पर आपको लैंडमार्क के लिए मिल जाएगा पिंपलागांव जोगा डैम। सो बस वहाँ पर आपको उतरना है, वहाँ से ट्राई करना कि आपको कोई गाड़ी वगैरह मिल जाए। तो ये 6 किलोमीटर का रास्ता है, जिसमें से हम लोग को एक गाड़ी मिल गई तो उन्होंने 4 किलोमीटर छोड़ दिया, 2 किलोमीटर और बाकी हम लोग फ्रेश वगैरह होने के लिए रुक गए थे। होप सो आपको गाड़ी मिल जाए, वरना 6 किलोमीटर का रूट आपको चल के आना पड़ेगा। बज रहे हैं 11 एंड 11 के हिसाब से बहुत ब्यूटीफुल और बेहतरीन व्यू है। तो अभी हम लोग को सिर्फ 2 किलोमीटर चलना है, वहाँ से फिर हमारा ट्रैक स्टार्ट होगा। और अगर आप पूरा चल के आ रहे हो तो मेक श्योर कि बीच में नागेश्वर टेम्पल आता है और एक केव आता है, तो वो भी आप विजिट कर सकते हो।
अब वक्त था ट्रैक की शुरुआत करने का। तो इस गांव की खूबसूरती देखकर और इन प्यारे प्यारे बच्चों से हाथ मिलाकर हम निकल पड़ते हैं हमारी मंजिल की ओर।
पता है पंछी करती है खेती।
पंछी एक दूसरे बीज खाती है और फिर कहीं फेंक देती है।
ठीक है, समझ गया।
11:30 अब ऑफिशियली ट्रैक स्टार्ट हो चुका है एंड अभी इनिशियली जैसे स्टीपनेस आता है वैसे आने वाला है। मोहित ने तो लास्ट केदारकंठा ही किया था।
हाँ, मोहित भाई सब चढ़ सकते हैं, मोहित भाई बहुत स्टेमिना है।
समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना?
गाइज इनिशियली जंगल पैच है, हल्का सा steepness and normal walk. So मैं इतना कुछ यहाँ पर कैप्चर नहीं कर रहा हूँ, सीधा मैं जो मेन पैच है ना वो कैप्चर करूँगा। अब
आगे कौन सी बर्फ आने वाली है?
आगे कौन सी बर्फ आने वाली है?
पापा ने रात को ही पूछा था कहाँ जा रहा है।
क्या बोला?
हर महीने क्या चला जाता है तू?
तो क्यों जा रहे हो उस कमबख्त पहाड़ पे चढ़ने के लिए? इतना जरूरी है तुम्हारे लिए?
20% ट्रैक हुआ रहेगा एंड अभी भी है मस्त स्टीप स्टीप सा पैच है, मज़ा तो बहुत आ रहा है। एंड वेदर भी एक तो है ना चुम्मेश्वरी है, थोड़ा ह्यूमिडिटी है because बीच बीच में बारिश आ रही है, बट ये है कि भाई धूप बिल्कुल भी नहीं है। एंड ये रूट में ना आपको जगह जगह ऐसे देखो एरोज मिल जाएंगे, तो भटकने का कोई चांस नहीं है। बट फर्स्ट गांव में आके, खिरेश्वर गांव में आके ना आप लोग रूट पूछ लो कौन से रूट से जाना है। शेड टाइप दिखेगा एंड यहाँ से यहाँ पर ये तीन छोटे छोटे वाटर के कैनिस्टर्स बने हुए हैं, तो इसका पानी जो है ना पीने लायक है। यहाँ से ड्रिप होता है एक एक बूंद और इसमें जाता है, तो आप इसमें हाथ मत डालना, बॉटल से लेके आप ये पानी पी सकते हो। ये वाला और ये वाला पीने लायक नहीं है, बट मोस्टली अभी बारिश में हो जाएगा। एंड now हम लोग दोनों माउंटेन्स के करीबन करीबन बीच में आ ही गए हैं। सो we are here, हमें जाना है वो वाले माउंटेन पे। तो इन दोनों के बीच का जो खिंड है, मतलब जो वैली बोलते हैं, उसको बोलते हैं tolar khind. तो खिरेश्वर वाले रूट से आओगे तो 2-3 रूट है खिरेश्वर से। एक है राजमार्ग जिससे स्वयं छत्रपति शिवाजी महाराज जाते थे, वो बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट है, 6 से 7 घंटे का मार्ग है। एक है जुनार दरवाज़ा वाला मार्ग, बट वो कोई यूज़ नहीं करता है। And this is the most popular route, Khireshwar via Tolar Khind. Tolar Khind आने ही वाला है, hardly I think so 10 minutes लगेगा। एंड अभी ट्रैक करके हमको 1 घंटा हो गया, बट हम लोग काफ़ी रुके थे बीच में, करीबन करीबन 20-25 मिनट रुके। हम लोग आराम से जा रहे हैं।
A few moments later.
1 घंटे का ट्रैक करने के बाद आप एक पॉइंट पे पहुंचोगे जहाँ से ये वाला जो पैच है माउंटेन वाला, जहाँ से हम चल के आ रहे थे, वो ख़त्म होता है। एंड यहाँ से जब नीचे जाओगे तो ये दूसरा गांव आ जाता है। एंड यहाँ पर आपको ऑफिस मिल जाएगा, this is one विभाग का ऑफिस। यहाँ पर 30 रुपीज़ एंट्री फीस आपको देना है। यहाँ पर शिवलिंग के दर्शन कर लो।
एंड यहाँ से दर्शन लेके सीधा आगे निकलो टुवर्ड्स the tolar khind. यहाँ पर क्लियर इंस्ट्रक्शंस लिखे कि स्पीकर मत बजाओ, वहाँ पर क्लियर इंस्ट्रक्शंस लिखे कि कचरा मत करो, आग लगाने वाला कोई भी सामान यूज़ मत करो because forest fire हो सकता है। So please follow this rules.
अब इस ट्रैक के most difficult and thrilling part के आने का समय हो गया था, तो mahadev के दर्शन लेकर हम चलते हैं सीधा tolar khind की तरफ।
5 मिनट्स का वॉक करके आप आओगे। And this is the second mountain जो हमें नीचे दिख रहा था। This is the tolar khind वाला patch that will be difficult in monsoon, तो हो सके तो उतना ट्राई मत करो। बाकी रेलिंग लगा हुआ है तो इतना कोई इशू नहीं है, बट हाँ थोड़ा स्टीप है। अब आएगा, चलो शुरू करते हैं।
Adrenalin rush.
हाँ, that was steep. पूरे ट्रैक का सबसे बेस्ट पार्ट है, सबसे बेस्ट। वहाँ से नीचे देखो मर मर के आ रहे हैं। सामने क्या ही ब्यूटीफुल वाटरफॉल होता होगा मानसून के टाइम, पूरा वाटरफॉल का पैचेस दिख रहा है।
What a view, what a view.
भाव भट्ट व्यू।
पैच तो ये भी है जहाँ पर रेलिंग टूट गई है और ये भी है। So take a wise decision, यहाँ से जाओ, डेढ़ छाने मत बनो वहाँ से जाने के लिए। एक पैर खसका और नीचे। सो एकदम आराम से जाना, बिल्कुल भी घाई मत करो। सी यहाँ पर है तो यहाँ पर ऐसा आप बैलेंस ले सकते हो। ये साइड दोनों हाथ यूज़ करो, एक हाथ ये साइड पत्थर पे बैलेंस करो और एक हाथ से रेलिंग पकड़ के फिर चढ़ो। हाथ में स्टिक विक लेने की ज़रूरत नहीं है अगर आपको एक्सपीरियंस नहीं है तो। काफ़ी सुंदर केव्स है, बट बट क्या ही बोलूँ, ये देखो प्लास्टिक की बॉटल नहीं अच्छा लगता है देख के यार। इतना दूर आओ, इतना ऊपर चढ़ के मेहनत करके आओ और क्या देखने मिलता है, प्लास्टिक का बॉटल्स, वो भी हमारी गलती से। इसीलिए तो हमारे महाराज ने या हमारे पूर्वजों ने ये सब जगह नहीं बनाई थी ना, ज़रा सोचना इस बात का।
तो tolar khind का डिफ़िकल्ट पैच करने के बाद हम रुक जाते हैं पिंपलगांव जोगा डैम का एक ब्यूटीफुल सा व्यू देखने के लिए।
गाइस बस और आधे घंटे का ट्रैक बच गया हरिहरेश्वर मंदिर तक। हम लोगों ने एक शॉर्ट वाला रूट लिया, थोड़ा सा स्टीप है बट ये थोड़ा सा छोटा है। एंड दूसरा जो रूट है वो राइट साइड से जाता है, वो थोड़ा सा लॉन्ग है बट ईजी है। एंड यहाँ से आप आओगे नए वाले रूट से तो this is the Bale Killa of the Harishchandragad fort. मैं भी आज तक नहीं गया, ये मेरा सेकंड टाइम है, तो इस बार भी हम लोग बाले किला पे नहीं जाने वाले। बाले किला पे ज़्यादा कुछ रिमेंस नहीं बचे। छत्रपति शिवाजी महाराज की एक मूर्ति है ऊपर, तो ज़रूर कभी ना कभी जाऊंगा। बट हरिश्चंद्रगढ़ एक ऐसा फोर्ट है जहां पर एक सच्चा ट्रैकर सिर्फ एक बार कभी विजिट नहीं करता है, कम से कम वो 4 से 5 या 6 बार अपने लाइफ में ज़रूर विजिट करता है, क्योंकि यहाँ पर इतना कुछ है देखने के लिए। एंड मन तो मेरा है कि अभी मैं चला जाऊँ बाले किला, पर बाले किला काफ़ी ऊपर है तो उसको ट्रैक करने के लिए अलग से आपको 1-1.5 घंटा लगेगा। So that is not possible right now. Harihareshwar मंदिर जाएंगे, फिर केदारेश्वर केव जाएंगे एंड then हम लास्ट में कोकन कडा जाएंगे। ऑल the way long वहाँ से जब आप चल के आओगे, this is Harishchandragad का पूरा प्लेटो। यहाँ पर बहुत सारे आपको होटल्स मिल जाएंगे और यहाँ पर एक छोटा टेम्पल है, वो मेन टेम्पल है हरिहरेश्वर का, वहाँ पर केदारेश्वर केव है नीचे एंड वो एक शायद वो गणेश गुहा है। पीछे हरिहरेश्वर मंदिर, वहाँ से सामने थोड़ा चल के आओगे ना तो यहाँ पर बहुत सारी केव्स है। हरिश्चंद्रगढ़ में बहुत सारी केव्स है जहाँ पर आप स्टे भी कर सकते हो। एंड ये देखो, ये पानी का कुंड है, नीचे जाके आप पानी ले सकते हो, बट इसका पानी अभी इतना साफ़ नहीं है, बारिश में साफ़ हो जाएगा। एंड केव्स भी बहुत साफ़ है। This are the kind of caves, एकदम वेल स्ट्रक्चर्ड है।
ये केव्स काफ़ी साफ़ है, तो एक रिक्वेस्ट करूँगा, अगर आप इनमें रुको तो इन्हें ऐसा ही रखना जैसी हालत में आपको ये मिली थी। प्लीज़ इसे गंदा मत करो, यहाँ कचरा मत करना।
ज़िंदगी में इसने पासपोर्ट साइज़ के ऊपर कभी फ़ोटो नहीं खिंचाया है।
फोटो नहीं लिया है, कर सही बोल रहा है भाई।
ग्रैंड माइटी हरिहरेश्वर टेम्पल एक साल पहले सेम डे पे यहाँ पर आया था, सेम डे पे सेम जगह, क्या फील आ रहा ना भाई। पर तभी पूरा फॉग में कवर्ड था, आज पूरा क्लियरली दिख रहा है। वहाँ पर आगे केदारेश्वर केव है। This are the solar panels, this is Saptarishi Pushkarani lake.
भाई जन्नत पानी है, जन्नत।
Yes, it's a good water you can drink.
Actually पानी का लेवल बहुत कम है अभी वेल में। वेल मतलब ये वाटर टैंक है and this is the water tank जहाँ पर आपको 365 डेज पानी मिलेगा। अभी थोड़ा लेवल कम है, बट अभी जैसे ही मानसून आ रहा है ना, जुलाई से पूरा लेवल भर जाएगा एकदम। और अभी भी एकदम क्रिस्टल क्लियर पानी और बहुत ठंडा है। को अगर पहचानना है पानी साफ़ है तो अगर उसमें मछली है छोटी छोटी और क्लियर दिख रहा है, मतलब it is potable water, आप पी सकते हो आराम से, कोई इशू नहीं। लो भाई आपकी श्योरिटी के लिए it is better than any mineral water. वहाँ ऊपर हो और ये मंदिर से नीचे है, मतलब ये मंदिर पूरा ऐसा अप साइड डाउन बनाया हुआ है काट के, आज से 400 साल पहले। सो जस्ट थिंक कि कैसे बनाया होगा वो टाइम पे, जब इतना कुछ इक्विपमेंट्स नहीं थे, हाथ से काव करके जो आज भी ये मंदिर इतना टिका हुआ है। देखो ये सारे केव्स है, यहाँ पर भी केव्स है। ये नंदी जी बैठे हुए हैं और नंदी जी के ठीक सामने यहाँ पर mahadev विराजते हैं। This is also one water tank, but यहाँ पर पानी नहीं रहता है, सिर्फ बारिश में ही रहता है। बट वो वाले वाटर टैंक में हमेशा आपको पानी मिलेगा। ये नंदी जी थोड़े खंडित हो चुके हैं, पीछे धुनी है। यहाँ पर हरिश्चंद्रगढ़ पर गुरु चांगदेव ने मेडिटेशन किया था बहुत सालों तक। This is the Kedareshwar cave and इस मंदिर में जो शिवलिंग के दर्शन आपको होते हैं ना, वो बहुत ज़्यादा इमेंस है। चार पिलर है, चारों पिलर चार युगों को दर्शाते हैं, सतयुग, त्रेता युग, कलयुग और द्वापर युग। तीनों युगों का अंत हो गया और तीन पिलर टूट गए। ऐसा कहते हैं जब ये चौथा पिलर टूटेगा तब कलयुग का अंत हो जाएगा। गाइस बज रहे अभी 4:30 एंड हम लोग को जाना है Kokankada. That is the main attraction. This is the top part, ये वो मंदिर है एंड बाकी सारे मंदिर नीचे Harihareshwar. Last year this is the place hotel Durga, और यहीं पर केक वगैरह कट किया था। But this time we want to stay at Kokankada. So अभी यहाँ से आपको कोकण कडा जाने में अगर आप फास्ट फास्ट जाओगे तो आधे घंटे में पहुँच जाओगे। चलते हैं कोकण कडा, मिलते सीधा।
A few moments later.
Guys last time कुछ भी व्यू नहीं मिला था, कुछ भी व्यू नहीं मिला था, पूरा फॉग की चादर थी। एंड बस ये एकदम सामने दिख रहा है, ये रेलिंग है कोकण कडा का। यहाँ से अब देखते हैं कैसा भव्य व्यू आएगा ना, भव्य मतलब मैं तो भाई बस मैं एक्सप्रेस ही नहीं कर पा रहा हूँ, बस मेरे को पहुँचने दो उधर।
कोकण काड़ा पे बैठा हूँ, क्या बोलूँ कुछ समझ में नहीं आ रहा है क्योंकि कोई वर्ड्स ही नहीं मिल रहे मेरे को। कोकण काड़ा को देखने का एक स्पेशल तरीका है, वो होता है ऐसा जैसे गुड्डू देख रहा है ऐसा सोकर।
अरे सब पकड़ना खड़ा है,
आप देखो कोकण काड़ा का जादू आया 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 आया, जा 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 जा।
James Bond.
हवा का डायरेक्शन राइट साइड में, इसके लिए उधर उड़ रहा है।
Yeah you are right.
क्या हुआ, क्या बोले सर आप, फिर से बोले एक बार।
इनके कोई डायरेक्शन ही नहीं है,
हवा का जो डायरेक्शन है वो राइट साइड में, इसके लिए वहाँ जा रहा है। रेलिंग यहाँ तक है, वहाँ से आगे तक भी आप जा सकते हो, पर वहाँ पर रेलिंग नहीं है तो थोड़ा ध्यान देना। एंड ये पूरी वैली है। गाइस हमको कोकण काड़ा पे रुकना था, तो कोकण काड़ा पे रुकने के लिए हम लोग ने 2 टेंट ले लिए और जो 2 लोग हम लोग को मिले थे रास्ते में उन लोग ने भी हम लोग को ज्वाइन कर लिया। तो 3-3 पर्सन का 2 टेंट ले लिया। Tent number 1, tent number 2 and सामने कोकण काड़ा। एक खाली रिग्रेट भी है और इस हरिश्चंद्रगढ़ ने मेरे को एक और रीज़न दे दिया वापस आने के लिए, सनसेट नहीं देखने मिला क्योंकि क्लाउडी इतना वेदर है ना, शायद सनराइज़ भी नहीं मिलेगा मोस्टली, बट देखते हैं। अब
जब दिखेगा ही नहीं तो फिर क्या मतलब है।
ये बंदा आर्ग्यू कर रहा है कि भाई तारामती पीक पे नहीं जाना चाहिए, क्यों पता है? क्योंकि इसको जाना नहीं है, थक गया है।
थक नहीं गया है, उसने हमको
आप बताओ क्या
एक ही
बोला है।
गलत है?
रीजन है तारामती जाने का, वो रीजन ये है कि इसको सनराइज देखना है, जबकि यहाँ पे सनराइज सनसेट ही ढंग से नहीं हो रहा तो सनराइज तो क्या ही दिखेगा, पूरा ही फॉगी फॉगी वेदर है।
लेकिन
लेकिन कुछ मत सुनो इसका, ये ऐसा ही व्लॉग्स बनाता है, आप देख लो आपको क्या करना है।
बे साले वहां से यहाँ आते आते गांड फट गई है, अब तेरे को पहाड़ चढ़ना है।
सुबह उठना है 4 बजे, तारामती पीक जाना है।
तारामती अभी भी बहस वहीं चल रही है, बहस सेम है गाइस। तारामती पे अगर सनराइज दिख ही नहीं रहा है तो तारामती पे जाके क्या ही मतलब है।
कोई बहस का बात नहीं है,
अगर सेम ही पहाड़ देखना है तो फिर तो नीचे चलना चाहिए।
पहाड़ पे चढ़ के पहाड़ देखने जा रहे हैं भाई।
कोई बहस का बात नहीं है दोस्तों। अगर सनराइज़ नहीं दिखा तो हो सकता है क्लाउड बेड दिख जाए, हो सकता है क्लाउड बेड दिख जाए और इंद्रवज्र भी दिख सकता है।
बहस तो होती नहीं है, बहस ही होता है मेरे हिसाब से तो।
कोंकण काड़ा इतना खूबसूरत है कि यहाँ बैठे बैठे वक्त कहाँ चला जाता है पता ही नहीं चलता।
देखते ही देखते अंधेरा होने लगा था और शाम हो चुकी थी। अब लग रही थी भूख, तो हम चले जाते हैं सीधा सागर के होटल में टेस्टी टेस्टी खाना खाने के लिए। खाना खाने के बाद हमने बहुत सारा मजाक मस्ती किया, वो तो मैंने कुछ भी रिकॉर्ड नहीं किया। लेकिन अब वक्त था सोने का, क्योंकि अगले दिन उठकर ये देखना था कि हम तारामती जा पाएंगे या नहीं जा पाएंगे। लेकिन एक बात फॉर श्योर आपको कहता हूँ, इस व्लॉग को एंड तक देखो, आपको प्यार हो जाएगा हरिश्चंद्रगढ़ से। अब तक आपने हरिश्चंद्रगढ़ का एक रूप देखा है, कल सुबह आप अलग ही रूप देखोगे कुछ।
हाय ब्रो, अरे हाय करने दे। We are living life, yo life,
We are living life life. अच्छा
The next day.
Guys अब इधर खड़ा हूँ, बज रहे सुबह के 5:30, कुछ भी नहीं दिख रहा है, सिर्फ ये बर्ड्स की आवाज़ आ रही है हल्के हल्के, पूरा कोहरा है। हमारा प्लान था तारामती जाने का, लेकिन गुड्डू जीत गया डिबेट में। कुछ भी मतलब नहीं है, 5:30 बज रहा है और पूरा कोहरा है, मतलब ये देखो कुछ भी नहीं दिखने वाला। ठंडी है फिलहाल तो फुल। ये देखो पूरा टेंट गीला हो गया, ये भी पूरा टेंट गीला हो गया। बारिश भी आ रहा है एंड ओस भी पड़ रही है बहुत।
सुबह 6 बजे गाइस कोकण कडा ऐसा दिख रहा है, देखो लग रहा है कुछ है, लग रहा है कहीं गिरोगे तो कहीं जाओगे।
क्या हो गया? कल क्या देखा था, आज क्या दिख रहा है इधर?
आज मेरा बर्थडे 18 जून, लास्ट ईयर 18 जून पे मुझे 7 से 8 हम लोग बैठे थे इधर 1 घंटा, मुझे यही मिला था। So for only this reason मेरे को कोकण कडा देखना था, इसीलिए मैंने ये ट्रैक वापस किया है। ओ प्लीज़
आज तो हैप्पी बर्थडे भाई, हैप्पी बर्थडे।
भाई, क्या फटी पड़ी है इसकी।
भाई बहुत ठंडा हरामी साले। Happy birthday bro.
ओ
मैं बादलों में भाई, बादलों में
हैप्पी बर्थडे करो भाई, विश करो सबको इसको।
कोहरा ही कोहरा। एंड ये रास्ते से आप तारामती जा सकते हो।
झूठ बोलता है ये।
क्या झूठ बोलता है, यही रास्ते से,
आखिरकार गाइस ये नहीं गया, आखिरकार ये नहीं गया है तारामती।
ये रास्ते से आप तारामती जा सकते।
मैंने इसको रात भर कन्विंस किया, पर ये दो लोग के साथ टेंट में था। उन्होंने
बंद करना तेरा बकवास बंद कर अभी।
कहा था ना हरिश्चंद्रगढ़ का दूसरा रूप देखोगे, हर तरफ बस फॉग ही फॉग है। अब हम इस कहानी के उस मोड़ पे हैं जहाँ मेरा 26वां जन्मदिन हमें मनाना है। तो आओ चलो मेरा जन्मदिन मनाते हैं।
भाई यस भाई बर्थडे का केक लाए हैं।
मैं नहीं लाया भाई, मैं भी सूरत से आया।
अच्छा मोहित भाई भी लाए हैं, मोहित भाई भी लाए हैं।
चलो भाई,
और अब बनता तो है।
Happy birthday Ravi,
happy birthday to you,
happy birthday to you,
happy birthday
to you.
बाहर लेना भाई, है क्या कुछ?
इधर आओ। फुल्ली है फुल्ली।
अपने पास कैंडल वैंडल घंटा कुछ नहीं।
नहीं रे क्या करेगा।
अरे केक वेक थोड़ी है। फुल्ली हम जैसे गाना गा रहे थे व्लॉग के लिए, व्लॉग के लिए।
बंद करना यार, बहुत ठंडी हवा आ रही है।
हैप्पी
केक सेफ है गाइस।
A few moments later.
ये हमारा टाइम लैप्स
क्या शॉट आया भाई, क्या शॉट आया ब्रो।
देख लो, इतनी खुशी, इतनी खुशी नहीं दिखाना अभी, व्लॉग में देखना। हम यहीं सोए थे गाइस, पर हमारा टेंट अब ना रहा। विद ब्यूटीफुल मेमोरीज हम ये जगह छोड़ के जा रहे हैं। क्या व्लॉग करता हूँ रे मैं,
क्यों ओवर एक्टिंग करता है साला।
बाकी क्या खूबसूरत नज़ारे, आज तो कुछ नहीं दिख रहा है खैर, पर रोज़ बहुत अच्छा दिख रहा था। और क्या व्यू था यार। और मतलब ये जो आदमी दिख रहा है ना पीछे, ये ट्रिप का वो है।
To fake everything, so don't believe him.
ये ट्रिप का वो आदमी एकदम वो क्या बोलते हैं, entertaining person of the trip. हमारा टेंट वेंट सब वाइंड अप हो चुका है। हमने इनसे टेंट लिया था, सागर भाई करके नाम है, कभी भी आ जाओ इनसे टेंट ले लेना।
Actually vlog belongs to Ravi Jain, it's been hacked by Mohit Shah.
Yes, I have hacked his channel. There, can you see the happiness on their face? देखो फेकनेस देखो, इतनी स्माइल आ गई इसके चेहरे पे। देखो रवि भाई क्या पहन के सोए थे, दिखाओ एक बार आप। नहीं नहीं ऐसे पूरा दिखाओ ना क्या है।
पहन के सोए थे, ये मत बोल, क्या ओढ़ के सोए थे।
ये देख लो इसका दिमाग कितना खराब है, इसकी सोच देख लो।
कट कट।
कैमरा पकड़ रहा हूँ मैं, व्लॉग कर रहा हूँ मैं, टेंट मैंने समेटा, टाइमलेस में तूने ये फेक टाइमलेस बना दिया दूसरा अपना।
इसको समझ में ही नहीं आता कि करना क्या है। और ये जो बंदा भौंक रहा है ना, ये तो महा फेंकू आदमी है, इसका तो कुछ भी मत सुनो।
ये जो मोमेंट्स है ना जो आप यहाँ बिताते हो, ये शायद ही आपको किसी क्लब, रिसोर्ट या एक्सपेंसिव जगह पर मिल सकते हैं। इन हिस्टोरिकल जगह पर आकर यहाँ के बारे में जानना और पहाड़ों की ताज़ी हवा को महसूस करना और अपने दोस्तों के साथ खुली मस्ती करना, शायद इसे ही मैं सुकून कहता हूँ।
छत्रपति शिवाजी महाराज की
जय, जय भवानी
mahadev, छत्रपति संभाजी महाराज की जय।
sahyadri में हमेशा लोग मिलते हैं, 1 2 3 4 4, आज चार नए दोस्त बन गए बर्थडे के दिन।
चलो मिलते हैं, मिलते हैं भैया।
चल सागर भाई मिलते हैं, कभी भी आओ तो इसके इधर आओ,
कभी भी आओ यहाँ पे खा लेना,
इधर खा लेना, मजा आ जाएगा।
मिल जाएगा खाने से लेके रहने तक।
मैगी चाहिए, चाय चाहिए, यहाँ आना, सागर को बोलना खिला देगा।
हाँ, मैं इसका नंबर डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूँ, यहाँ पर आना, खिला देगा। बज रहे 9, हमने अभी वेट करना सही नहीं समझा क्योंकि हमको निकलना है वापस। सो ट्रैक डाउन करना चालू कर दिया हम लोग ने, but first we are going to Harihareshwar temple. पानी वगैरह भरेंगे। पूरा फॉग में कवर्ड हरिहरेश्वर टेम्पल, नीचे केदारेश्वर केव। बस इसका सुंदर सा टाइम लैप्स ले लिया। अब वक्त है डिसेंड करने की। शुभम ये लोग ने डिसेंड करना चालू कर दिया है। रिटर्न हम लोग शुभम ये लोग ट्रैवल में इसके साथ जा रहे हैं, तो वहीं से गाड़ी का बंदोबस्त कर लिया है। हम लोग पाचनी से उतरेंगे। इस रूट को मैंने ऑलरेडी कवर कर लिया मेरे लास्ट वाले व्लॉग में, तो मैं इतना कुछ कवर नहीं करूँगा अभी जाते टाइम। सो अगर आपने वो वाला व्लॉग नहीं देखा है तो जाके देख लो, because वो वाले व्लॉग में तो बहुत सॉलिड मज़ा किया था। उतरने में hardly we will take around 1.5 hours to 2 hours अगर हम लोग रुक के शूट करेंगे तो। Good place to visit, but वही है, कचरा मत करो, प्लास्टिक मत फेंको इधर।
हम सब कचरा साथ लेके जा रहे हैं अपना।
सब कचरा जो खुद एक एक आदमी अगर अपना एक एक पानी का बॉटल और जो कचरा खुद लेके आया वो वापस लेके भी जाएगा ना, तो भी मोर देन इनफ है। मैं आप लोगों को नहीं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि दूसरों का लेके जाओ, खुद का भी लेके जाओ तो it's more than enough. यहाँ से स्ट्रेट हम खिरेश्वर रूट से आए थे, वो वाला पैच है, एंड यहाँ पर से ये वाला रूट आप लोगे तो ये पाचनई वाला गाँव का रूट है। अभी देखो कोहरा इतना है, कुछ भी नहीं दिख रहा है।
आजकल लोग सिर्फ रील्स और वीडियोस और फोटोज़ के लिए ट्रैकिंग करने लगे हैं, पहाड़ों पे जाने लगे हैं। मैं मानता हूँ ये गलत है। अपने दोस्तों के साथ ऑफ कैमरा रियल एक्सपीरियंस करो।
This is one of the beautiful patch of the Pachnai route, जहाँ से आपको एक बहुत सुंदर वैली का व्यू आता है और वाटरफॉल्स दिखती है। 11 बज रहे भी कंप्लीटेड harishchandragad trek, जिसको हमने असेंड किया था खिरेश्वर से और डिसेंड किया पाचनई से। बहुत ही कैसा ज़ोरदार एक्सपीरियंस था। फिलहाल अभी मैं शुभम को ढूंढता हूँ क्योंकि मेरी गाड़ी वहीं है, उनके साथ ही हमें जाना है। नीचे तो आ गए हैविंग मैगी, और शुभम वगैरह वो लोग कोई भी नहीं दिख रहे, गाड़ी भी नहीं दिख रही संतोष दादा की। अब वेट कर रहे हैं इधर ही और ये मैगी खाते हुए वेट कर रहे हैं। यश को एक रिग्रेट है, मैगी ऊपर खानी थी उसको।
यहाँ पेट भर रहा है, ऊपर मन भरता।
3 hours later.
जितना खुशी इनके शकल पे दिख रहा है उतना ये लोग खुश है नहीं, क्योंकि पूरे 3 घंटे के वेस्टेज के बाद हमें एक गाड़ी मिली है जो हमें राजूर तक छोड़ रही है। अब राजूर से आगे कैसे जाना है कुछ पता नहीं, देखेंगे।
देखेंगे। That's what
आ जाओ दिखा देंगे।
now it's a raw experience bro.
गाना बजा रहा है
भाई ये सूरत से आके इसका सब वर्थ हो गया।
एकदम
अब हुआ ना एकदम raw vlogging, raw travel experience,
सब कुछ रॉ हो रहा है, एकदम रॉ व्लॉग है, रॉ।
कोई भी स्क्रिप्टेड नहीं है भाई, कुछ भी स्क्रिप्टेड नहीं है इसमें।
भगवान सब स्क्रिप्ट कर रहे हैं हमारे लिए।
मोहित कैसा मजा आ रहा है?
कितना भी लेट हो गया हो पर एक्सपीरियंस एक नंबर। ये भी चाहिए था इसके व्लॉग में देखा था।
मेरे साथ आए तो एक्सपीरियंस कराना ही है भाई।
क्या रोड है भाई, क्या रोड है यार, खतरनाक।
वो कहते हैं ना कि ज़िंदगी में सब कुछ अच्छा हो तो लाइफ कैसी, कोई एडवेंचर तो होना चाहिए। तो वही एडवेंचर हमारे साथ हो गया। हमें जाना था शुभम के साथ, हमने वेट किया उसका बहुत टाइम तक यहाँ मैगी खाते खाते, बट थोड़ा सा मिसकम्युनिकेशन हो गया। वो लोग आगे रुके थे और हम लोग पीछे, और कोई कम्युनिकेशन का ज़रिया नहीं था because Pachnai गांव में बिल्कुल भी फ़ोन का नेटवर्क नहीं आता है। And then there was no option, तो वो लोग निकल गए। एंड हम लोग 3 घंटे तक यहाँ वहाँ अलग अलग गाड़ियों को पूछते रहे कि कोई हमें लेकर जाएगा, लेकिन सब गाड़ी लेट निकल रही थी मुंबई की और बहुत सारी गाड़ी पुणे की थी। Then एक गाड़ी वाले काका से हमारी बात हुई, उन्होंने हमें राजूर तक छोड़ने के लिए कह दिया because Kasara तक हम ऊपर बैठ के नहीं जा सकते थे।
Harishchandragad Kalsubai wild life sanctuary, तुम्हाला धन्यवाद करते मंडळी। चलो यहाँ से बाय बाय करने का टाइम आ गया।
राजूर तक तो हम ऊपर बैठकर पहुंच गए। राजूर से आगे हमें 2 घंटे का डिस्टेंस कवर करना था कसारा स्टेशन तक, और उसके लिए जैसे ही हम राजूर पहुँचे हमें एक गाड़ी जाते ही मिल गई और हमें एक्सपेक्टेड नहीं था कि वो इतने लोग भरेंगे, बट एक सुमो गाड़ी में आप सोच सकते हो कितने लोग भरेंगे। उन्होंने लिटरली 18 लोग को भरा था। उस स्थिति में हम उस सुमो में 2 घंटे का सफ़र कर कर कसारा स्टेशन 6 बजे पहुँचे। हम लोग ट्रैक करके नीचे आ गए थे 11 बजे और हम लोग कसारा स्टेशन पहुँचे 6 बजे। कभी ना कभी ज़िंदगी आपके लिए कुछ अलग कहानी लिखेगी और आप कुछ अलग, तो हमेशा हर चीज़ के लिए प्रिपेयर रहो। खुशी से एक्सेप्ट करोगे तो सब कुछ आराम से हो जाएगा। Ravi Jain signing off.
आज का शॉर्ट एंड स्वीट सा व्लॉग यहीं तक रखते हैं। अगर आपको ये व्लॉग अच्छा लगा हो तो don't forget to hit the like button. नए हो सब्सक्राइब करो, पुराने हो लाइक और शेयर करना मत जाना। I will see you in the next one. Till then stay fit, stay safe.
आमची आमची काकाची हेल्प करची, ऐसा ही कुछ बोलते हैं रे, मेरे को आता नहीं यार। कॉमेडी कंटेंट दे रहा हूँ यार मैं, comedy content. See guys, Ravi blogger is so humble, he is helping local people. Subscribe करो रवि ब्लॉग्स को।
2 सब्सक्राइब तो कम होने ही चाहिए दोस्तों। Like and subscribe to Guddu channel.
बंद कर, बंद कर इसको, बंद कर।